हेलो स्टूडेंट, मैं Deeksha, welcome to my YouTube channel, जिसमें हम पढ़ रहे हैं March 2023 के करंट अफेयर को। हमने अभी तक जनवरी 2023 के करंट अफेयर को और फरवरी 2023 के करंट अफेयर को कंप्लीट किया हुआ है। आज से हम इस March 2023 की नई सीरीज को स्टार्ट करते हैं और जिसको एक सेक्शन वाइज प्रत्येक टॉपिक को कंप्लीट करेंगे, जैसे राज्य व्यवस्था को, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को और अर्थव्यवस्था को, पर्यावरण से संबंधित मुद्दों को, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से सुरक्षा से संबंधित सामाजिक मुद्दे और संस्कृति, सभी के बारे में प्रत्येक टॉपिक पर अलग-अलग पार्ट वाइज इसको कंप्लीट करेंगे, जो आपके स्टैटिक पोर्शन के साथ में करंट अफेयर को भी कंप्लीट करेगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं कि इसका पहला टॉपिक क्या है। जैसे राज्य व्यवस्था, राज्य व्यवस्था का टॉपिक है उसके अंतर्गत आती है जैसे सातवीं अनुसूची, चुनावी फंडिंग, चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के लिए समिति का गठन, जीएसटी अपीलीय अधिकरण, लोकपाल का पद, फेक न्यूज विनिमय, शत्रु शक्ति या एनिमी प्रॉपर्टी। संक्षिप्त सुर्खियां रहीं जैसे बार काउंसिल ऑफ इंडिया, आधार प्रमाणीकरण, उपभोक्ता विवाद, इन सबसे संबंधित रहा। फिर आता है अंतर्राष्ट्रीय संबंध के बारे में, जैसे भारत जापान संबंध, भारत ऑस्ट्रेलिया संबंध, दोहा राजनीतिक घोषणा पत्र। संक्षिप्त सुर्खियां इससे रिलेटेड रहेंगी कि कौन कौन से देश में क्या हुआ, कौन से ऑपरेशन चलाए गए, कौन सा युद्धाभ्यास हुआ, इससे रिलेटेड रहेगा। फिर आता है अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था में सेबी से संबंध में संदर्भित रहा। फिर निवेश सुरक्षा और भागीदारी से संबंधित, प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण, प्रधानमंत्री आवास योजना, smart city mission, e commerce को बढ़ावा देने संदर्भ में, व्हीकल स्क्रैपेज के संदर्भ में और संक्षिप्त सुर्खियां रहीं जैसे यूपीआई लेन देन पर ट्रांजैक्शन चार्ज, भारतीय बैंकिंग प्रणाली, मिशन हर भुगतान, digital infrastructure financing company, evergreening, इन सब के बारे में ये चीज़ें रहीं। फिर आता है सुरक्षा से संबंधित मुद्दों में टॉपिक में आता है सशस्त्र बलों का थिएटराइजेशन, फिर गैर कानूनी गतिविधियों पर रोकथाम अधिनियम और कानून प्रवर्तन के लिए प्रौद्योगिकी, सस्पेंसिव ऑपरेशन समझौता, धन संशोधन शोधन तथा सशक्त बल अधिनियम अफस्पा, इस इस तरीके के टॉपिक इस इसके अंदर रहेंगे। फिर पर्यावरण से संदर्भित टॉपिक में आएंगे जैसे संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन, ए आर सिक्स का संकलन रिपोर्ट, जलवायु न्याय, कार्बन क्रेडिट योजना का मसौदा, इस तरीके से पर्यावरण से संबंधित टॉपिक रहेंगे। फिर सामाजिक मुद्दे से संबंधित टॉपिक आते हैं जैसे भारत में सामाजिक सुरक्षा का होना, स्वास्थ्य का अधिकार होना, दुर्लभ रोग और संक्षिप्त सुर्खियां जैसे वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट और विभिन्न रिपोर्टें जैसे women business and law report, इस तरीके की विभिन्न रिपोर्टों के बारे में। अब आता है विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बारे में। विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बारे में भारत का सिक्स जी मिशन जैसे अंतरिक्ष पर्यटन, वन वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस शिखर सम्मेलन, संक्षिप्त सुर्खियां जैसे bio computer, quantum communication, sodium के लिए सेवन में कमी, इस तरीके की सुर्खियां आएंगी। फिर आता है संस्कृति से संबंधित जैसे बाइक्रोम सत्याग्रह, संदर्भ सुर्खियां जैसे भारत में पुरावशेष, मतुआ समुदाय, कट्टू नायक एवं जनजाति के बारे में, इसी तरीके से यह संस्कृति से संबंधित है। फिर कुछ टॉपिक आते हैं एथिक्स से संबंधित कि हेल्थ केयर में एआई की नैतिकता, पशु अधिकारों की नैतिकता। फिर सुर्खियों में रही योजना में समर्थ योजना की वस्त्र क्षेत्र पत्रक में क्षमता निर्माण योजना इत्यादि, इस तरीके की योजनाएं रही हैं।
चलिए तो स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं। इसका अंतर्गत हमारी राज्य व्यवस्था का पहला टॉपिक आता है। आज का ये हमारा पहला टॉपिक रहेगा राज्य व्यवस्था। राज्य व्यवस्था के अंतर्गत आती है सातवीं अनुसूची। सातवीं अनुसूची ये टॉपिक है। तो सबसे पहले तो सातवीं अनुसूची का जो विकास क्रम है उसके बारे में पढ़ते हैं। सातवीं अनुसूची का जो विकास क्रम सबसे पहले अठारह सौ इकसठ से देखते हैं तो भारतीय परिषद अधिनियम द्वारा अधिनियम अठारह सौ इकसठ के द्वारा प्रांतीय विधान परिषद का गठन का प्रावधान किया गया, जिसमें भारतीयों का पर्याप्त प्रतिनिधित्व था। अठारह सौ बयासी में लॉर्ड रिपन के प्रस्ताव से निर्वाचित नगरपालिका परिषदों और ग्रामीण जिला बोर्डों का गठन का मार्ग प्रशस्त किया गया। अठारह सौ बयासी में उन्नीस सौ नौ में भारत शासन अधिनियम के द्वारा प्रांतीय परिषदों को और अधिकार प्रदान किए गए, इससे भारतीय प्रतिनिधित्व में वृद्धि हुई। उन्नीस सौ उन्नीस में भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस में केंद्रीय और प्रांतीय विषयों का सीमांकन करके उनके पृथक करके प्रांतों को केंद्रीय नियंत्रण में कमी की थी। यह उन्नीस सौ उन्नीस में इसका विकास क्रम रहा। यानी जो सीक्वेंस में चला ये कब से चला? अठारह सौ इकसठ से सीक्वेंस में चला है और वो वर्तमान तक इस प्रक्रिया में कुछ ना कुछ बदलाव होते जा रहे हैं। जैसे उन्नीस सौ पैंतीस में भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस द्वारा विधायी शक्तियों को तीन सूचियों में बांटा गया, इसमें भारतीय संविधान को बरकरार रखा गया। उन्नीस सौ छियालीस में गठित संविधान सभा में एक मजबूत केंद्र के विचार का समर्थन किया गया, जिसमें केंद्र को मूल रूप से संतानवे विषयों के साथ साथ अवशिष्ट विषयों को कानून बनाने की शक्ति दी गई। और उन्नीस सौ छिहत्तर में उन्नीस सौ छिहत्तर के जो बयालीसवें संविधान संशोधन के अनुसार पांच विषयों जोड़े गए, जिसमें शिक्षा, वन, बाट, माप, वन्य जीवों और पक्षियों के संरक्षण और न्याय का प्रशासन इसमें शामिल किया गया, इसके संदर्भ में रहे। अब आता है कि ये सातवीं अनुसूची आखिर सुर्खियों में क्यों रही है। ये तो हमने विकास क्रम देखा कि किस तरीके से इसका विकास क्रम हुआ, उसमें कौन-कौन से विषय जोड़े गए, किस समय इसकी क्या-क्या प्रक्रियाओं में इनमें परिवर्तन हुआ, इसका एक करके एक पुनरावलोकन इस तरीके से देखा है। जैसे आता है सातवीं अनुसूची में हाल ही में सुर्खियों में क्यों रहा है, इसमें हाल ही में प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद, आर्थिक सलाहकार परिषद क्या होती है? यह एक स्वतंत्र निकाय होता है जिसका कार्य भारत सरकार को आर्थिक मामले और संबंधित मुद्दों पर सलाह देने के लिए किया जाता है। यह परिषद या तो स्वतः संज्ञान लेते हुए प्रधानमंत्री या किसी और के कहने पर सरकार के पीएम को सलाह देती है, इसके संदर्भ में होता है। अब आता है हाल ही में प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद ने भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची का मूल्यांकन नाम से एक वर्किंग पेपर जारी किया है। इसमें सातवीं अनुसूची के कामकाज का विश्लेषण किया गया है। सातवीं अनुसूची के बारे में संविधान की सातवीं अनुसूची का प्रावधान अनुच्छेद दो सौ छियालीस के अंतर्गत किया गया है, जिसके अंतर्गत तीन सूचियां शामिल हैं। एक आती है संघ सूची, एक आती है राज्य सूची और एक आती है समवर्ती सूची। जिसमें जो पहली सूची आती है संघ सूची, उसे सूची एक के अंतर्गत रखा जाता है। दूसरी सूची को राज्य सूची जो सूची दो के अंतर्गत रखा जाता है और सूची तीन को समवर्ती सूची के अंतर्गत रखा जाता है। संघों और राज्यों के बीच शक्तियों का वितरण उत्तरदायित्व का निर्धारण करता है, इसके संदर्भ में।
प्रेजेंट में संघ सूची में संतानवे विषय हैं जो प्रविष्टियां इसमें शामिल हैं और राज्य सूची में छियासठ और समवर्ती सूची में सैंतालीस हैं। संविधान के अनुच्छेद 248 के अनुसार अवशिष्ट शक्तियां दी संसद को प्रदान की गई हैं और जिन विषयों पर राज्य या समवर्ती सूची में उल्लेख नहीं किया गया है संविधान के अनुच्छेद 248 के तहत उन पर कानून बनाने की शक्ति संसद को दी गई है। तो संविधान के दो सौ अनुच्छेद 248 में क्या कहा गया है? इसमें कुछ अवशिष्ट अवशिष्ट शक्तियां संसद को दी गई हैं जिसमें जिन विषयों पर राज्य या समवर्ती सूची में उल्लेख नहीं किया गया है जो संविधान के अनुच्छेद 248 के तहत उन पर कानून बनाने की शक्ति संसद को दी गई है इसके संदर्भ में। अब आता है सातवीं अनुसूची में संशोधन की प्रक्रिया के बारे में पढ़ते हैं। सातवीं अनुसूची में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत किए गए प्रावधानों को ही संशोधित किया गया। इसके लिए संसद के विशेष बहुमत पर कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडल के साधारण बहुमत से पारित संशोधन की आवश्यकता होती है। विशेष बहुमत मतलब कुल सदस्यों के बहुमत और सदन में उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों की कम से कम दो तिहाई बहुमत होता है। भारतीय संघीय ढांचे में मजबूत केंद्र पर बल देने के पीछे निहित तर्क क्या क्या है, इसके पीछे तर्क क्या है? पहला तो ये कि इसका विभाजन की घटना होती है कि इसमें विभाजन आज़ादी के बाद एक मजबूत केंद्र की तत्काल आवश्यकता हुई। इस प्रकार भारत की एकता और अखंडता को भविष्य के अलगाववादी प्रवृत्तियों से सुरक्षित रखने के लिए मजबूत केंद्र की व्यवस्था का चयन किया गया था। दूसरी आती है रियासतों की समस्या, तीसरी आती है संतुलित आर्थिक समृद्धि को सक्षम बनाना तथा देश की विविधता और राष्ट्र की सुरक्षा और संरक्षा से संबंधित इसमें कुछ विभिन्न इसके पीछे तर्क दिए गए। अब आता है वर्तमान में सातवीं अनुसूची से संबंधित चिंताएं कौन कौन सी हैं। पहली तो एक कि संतुलित समृद्धि का अभाव का होना। केंद्र को राज्यों के विकास में आवश्यक संतुलन स्थापित करने के लिए शक्तिशाली बनाया गया, लेकिन स्वतंत्रता के पचहत्तर वर्षों के बाद ही समृद्धि और मानव संकेतकों के संदर्भ में राज्यों के बीच असमानता देखने को मिलती है। राज्यों की सांस्कृतिक स्वायत्तता में कमी के संदर्भ में सूची में गलत प्रविष्टियों का होना कि राज्य सूची को में से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया जा चुका है, उदाहरण के लिए शिक्षा। फिर आता है राज्य सूची के विषयों में संघ द्वारा कानून बनाया जाना, जैसे केंद्र सरकार ने एक महात्मा गांधी की राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 में, राष्ट्रीय ग्रामीण खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013, ग्राम न्याय अधिनियम 2008 में जैसे कई कानून बनाए गए हैं और ये कानून राज्य सूची की प्रविष्टियों में शामिल हैं इसके संदर्भ में। अब आता है आगे की राय में देखते हैं कि इसके लिए क्या क्या किस आयोग के द्वारा क्या सिफारिशें की गई, कौन सा आयोग आया और इसमें क्या क्या इसमें बदलाव किए गए। जिसमें सबसे पहले आता है सरकारी आयोग की सिफारिशों के बारे में। यह आयोग अवशिष्ट शक्तियां केंद्र को सौंपने के बजाय समवर्ती सूची में स्थानांतरित करनी जानी चाहिए। केंद्र सरकार को समवर्ती सूची के विषयों पर शक्तियों का प्रयोग करने के पहले राज्यों से परामर्श करना चाहिए। समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाते समय केंद्र को लचीला रुख अपनाना चाहिए। उदाहरण के लिए यदि समवर्ती सूची के विषयों पर किसी कानून को लेकर राष्ट्रीय स्तर पर एक रूपता की जरूरत है तो उसे केंद्र संबंधित कानून के जरिए पूरा करें, लेकिन उसे कानून में ऐसे प्रावधान भी होने चाहिए जिससे राज्य सरकारें अपने स्थानीय जरूरतों के अनुसार उसमें बदलाव कर सकती हैं। फिर आता है अंतर्राष्ट्रीय परिषद के जरिए राज्यों के साथ परामर्श, जैसे वेंकटचलैया आयोग की सिफारिश के अनुसार समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाते समय अंतर्राज्यीय परिषद के माध्यम से राज्यों के साथ अलग अलग सामूहिक परामर्श किए जाना चाहिए। परामर्श के लिए मंचों को फिर से सक्रिय करना, जैसे केंद्र और राज्यों के बीच परामर्श करने के लिए मंचों को फिर से सक्रिय करना चाहिए। इसके अलावा इन क्षेत्रीय मंचों को प्रभाव प्रभावी विचार विमर्श करने के लिए एक साधन के रूप में किए जाने की आवश्यकता है। अब आता है चुनावी फंडिंग से रिलेटेड। चुनावी फंडिंग क्या है, क्यों यह सुर्खियों में रहा, इन सब के बारे में पढ़ते हैं। हाल ही में एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म ने चुनावी फंडिंग से संबंधित एक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में भारत के आठ राष्ट्रीय राजनीतिक दलों को प्राप्त होने वाली फंडिंग को आधे से अधिक हिस्सा अज्ञात लोगों को मिलने वाला चंदा है। इसमें वर्तमान समय में भारत में मान्यता प्राप्त छह राष्ट्रीय दल हैं, जिससे रिलेटेड यह चुनावी फंडिंग के बारे में बताया गया। जैसे वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान राष्ट्रीय दलों के आय के स्रोत के बारे में देखते हैं, जैसे जो 2021-22 में आय के स्रोत क्या रहे, जैसे ज्ञात स्रोतों के आधार पर ईसीआई के समक्ष घोषित विवरण के अनुसार प्राप्त दान तेईस दशमलव चौहत्तर परसेंट रहा। अज्ञात स्रोतों से आय वार्षिक लेखा परीक्षण की रिपोर्ट के अनुसार छियासठ दशमलव जीरो चार परसेंट रहा और अन्य ज्ञात स्रोतों से, से जो आय प्राप्त हुई वह दस दशमलव बाईस प्रतिशत इसमें आय प्राप्त हुई है। अब देखते हैं कि राजनीतिक दलों को जो बीस हजार रुपये से कम चंदा देने वाले व्यक्तियों और संगठनों के नाम का खुलासा करने की आवश्यकता नहीं है, ना ही उन लोगों के नाम का प्रकटीकरण करने की जरूरत है जिन्होंने चुनावी बॉन्ड के माध्यम से चंदा एकत्रित किया है। अज्ञात स्रोतों से प्राप्त फंडिंग में से चुनावी फंडिंग में प्राप्त करने के लिए 83.4% था। चुनावी फंडिंग से संबंधित मुद्दों में आता है कि यह राजनीतिक दलों को चुनावी खर्च की कोई सीमा नहीं और लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा सतहत्तर तथा चुनावी संचालन नियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत केवल उम्मीदवार के लिए ही चुनावी खर्च की अधिकतम सीमा निर्धारित की गई है। इसके विपरीत राष्ट्रीय राजनीतिक दलों के लिए चुनावी खर्च के मामले में ऐसी कोई सीमा नहीं है। अब इस प्रकार से किस प्रकार से वित्त पोषण के प्रभाव हो सकते हैं, इसमें सबसे पहले तो काले धन की मांग में वृद्धि का होना। राजनीतिक दल ऐसे उम्मीदवारों की प्राथमिकता देते हैं जो अपने चुनावी खर्च को स्वयं वहन कर सकते हैं। लेवल प्लेइंग का नियम टूट जाता है तथा राजनीति के अपराधीकरण को बढ़ावा मिलता है। इसके संदर्भ में ये कुछ है अलग ही वित्त पोषण के प्रभाव इन क्षेत्रों में पड़ते हैं। अब पढ़ते हैं चुनावी बॉन्ड के बारे में कि चुनावी बॉन्ड क्या होता है और यह इसको क्यों खरीदने की आवश्यकता होती है, इसका क्या मूल्य वर्ग होता है, इन सब के बारे में पढ़ते हैं। इसमें सबसे पहले आता है जैसे चुनावी बॉन्ड। चुनावी बॉन्ड राजनीतिक दलों द्वारा गुप्त दान देने के लिए ब्याज मुक्त वित्तीय साधन होते हैं। ये एक वचन पत्र की भांति होते हैं। ये कैसे होते हैं? एक वचन पत्र की भांति होते हैं जो ब्याज मुक्त वित्तीय साधन के रूप में होते हैं।
ये बॉन्ड कौन खरीदता है? इन्हें किसी भी भारतीय नागरिक या भारत में निर्मित किसी भी निकाय द्वारा खरीदा जा सकता है। जो बॉन्ड का मूल्य वर्ग होता है वह एक हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये तथा एक लाख रुपये, दस लाख रुपये या एक करोड़ रुपये के निर्मित या जारी किए गए होते हैं, जिसे भारतीय स्टेट बैंक की चयनित शाखाओं से खरीदा जाता है। और ऐसे बॉन्ड कब खरीदे जाते हैं? इन्हें जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर के दस दिनों के लिए खरीद हेतु ये उपलब्ध होते हैं। बॉन्ड की जीवन अवधि के संदर्भ में ये बॉन्ड जारी होने के पंद्रह दिनों के भीतर पंजीकृत राजनीतिक पार्टी के निर्दिष्ट खाते में प्रतिदेय होते हैं। इनमें से कौन से राजनीतिक दल चुनावी बॉन्ड के जरिए दान प्राप्त करने के लिए पात्र होते हैं? इसमें भी राजनीतिक दल होते हैं जो लोकसभा या राज्य विधानसभा के विगत चुनाव में कम से कम एक परसेंट मत प्राप्त किए गए हों और लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस ए के तहत पंजीकृत होते हैं। इसकी घोषणा कब की जाती है? इसकी घोषणा 2017-18 के दौरान बजट भाषण के दौरान की गई। इसमें अन्य आवश्यकताओं विशेषताओं के अंतर्गत आता है कि किसी व्यक्ति या कंपनी द्वारा खरीदे जा सकने वाले चुनावी बॉन्ड की संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है और बॉन्ड जारी होने की तिथि के पंद्रह दिनों के भीतर यदि उन्हें नहीं भुनाया जाता है तो एसबीआई बॉन्ड की राशि को प्रधानमंत्री राहत कोष में जमा कर देता है। इसके संदर्भ में कुछ निर्दिष्ट प्रावधान रहते हैं। अब आता है इसमें पारदर्शिता का अभाव का होना। इसके अंतर्गत क्या है कि पारदर्शिता का अभाव भी होता है, तो भाई किस किस परिप्रेक्ष्य में होता है? जैसे राजनीतिक दलों को उनके द्वारा प्राप्त धन के स्रोत का विवरण उपलब्ध कराने की आवश्यकता नहीं होती है तथा चुनाव के समय राजनीतिक दलों में दाताओं से कोई जानकारी नहीं होती है। इसमें राजनीतिक दलों को मिलने वाले चंदे पर सौ प्रतिशत आयकर की छूट की गई होती है। पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त दलों में से zero point nine six percent दलों में निर्वाचन आयोग के समक्ष अपनी अनुदान प्राप्ति प्रस्तुत करती है। कॉरपोरेट या राजनीतिक दलों का गठजोड़ होता है जिसमें चंदे में उल्लेखनीय वृद्धि की गई है कि चुनावी बॉन्ड की गोपनीयता में भी प्रावधान किए गए हैं, जिसके चलते यह गठजोड़ और मजबूत बन जाता है। इसके आगे के लिए क्या राय दी गई है कि इसमें राजनीतिक दलों को सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत लाना, कि राजनीतिक दलों को केंद्रीय सूचना आयोग 2013 के आदेश का पालन करना चाहिए और इसे आरटीआई अधिनियम 2005 के तहत लोक प्राधिकारी घोषित किया गया था। इस आदेश के पालन से उन्हें और अधिक जवाबदेह और पारदर्शी बनाया जा सकता है। फिर राजनीतिक दलों को विनियमित करे के संदर्भ में इसमें राजनीतिक दलों को विनियमित करने का एक व्यापक विधेयक लाना समय की मांग है। यह विधेयक दल के संविधान, संगठन, आंतरिक चुनाव, उम्मीदवार के चयन आदि से संबंधित होना चाहिए। भारतीय निर्वाचन आयोग की अधिक शक्ति का शक्ति देना, जैसे राजनीतिक दलों की मान्यता रद्द करने की शक्ति प्रदान की गई है। कॉरपोरेट फंडिंग की सीमा का निर्धारण करना, इसके अंतर्गत चंदे की राशि को एक रुपये एक ऊपरी सीमा निर्धारित करनी चाहिए और इसे कंपनी अधिनियम 2013 के तहत अपने वार्षिक निवल लाभ में सात दशमलव पाँच परसेंट ही चंदा दे सकते हैं। फिर चुनावी बॉन्ड के क्या लाभ और नुकसान होते हैं, जैसे सबसे पहले तो इसके लाभ देखते हैं चुनावी बॉन्ड के बारे में। यह राजनीतिक दलों को अधिक पारदर्शी तरीके से कार्य करने में मदद करता है। चुनावी बॉन्ड में नुकसान में अनामिता का प्रावधान सरकार पर लागू नहीं होती है। इसका तात्पर्य होता है कि यदि मौजूदा समय चाहे तो वह स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से चुनावी बॉन्ड के माध्यम से चंदा देने का विवरण प्राप्त कर सकती है।
चुनावी फंडिंग में नकदी को हतोत्साहित करती है। चुनावी बॉन्ड कंपनी द्वारा चंदा देने की निर्धारित सात दशमलव पाँच प्रतिशत की ऊपरी सीमा को अप्रत्यक्ष रूप से समाप्त करती है तथा चुनावी बॉन्ड में माध्यम से दान केवल दल के बैंक खाते में ही जमा किया जाता है और निर्वाचन आयोग ने इस खाते को पूर्ण विवरण दिया जाता है। और इसमें नुकसान होता है कि मतदाता यह नहीं जान पाते हैं कि किस व्यक्ति की कंपनी या संगठन से किस दल को चंदा दिया गया है, इसके नुकसान के रूप में देखा जाता है। अब आता है कि निम्नलिखित प्रकार से दान या तो प्रतिबंध लगाया जा सकता है या उन्हें सीमित किया जा सकता है। इसके अंतर्गत है कि सार्वजनिक या अर्ध सार्वजनिक संस्थाओं द्वारा राजनीतिक उद्देश्यों के लिए पब्लिक फंड का उपयोग नहीं किया जाना चाहिए। पारदर्शिता सुनिश्चित करने और अनुपालन की निगरानी की व्यापक संभावना के लिए गुमनाम स्रोतों को प्रतिबंधित या सीमित किया जा सकता है। राजनीतिक दलों के अकाउंट की लेखा परीक्षा करना के संदर्भ में कि राजनीतिक दलों को पूर्व निर्धारित लेखा शीर्षों के तहत उचित लेखाओं को बनाए रखना चाहिए और ऐसे में कैग द्वारा अनुसूचित तथा अनुमोदित लेखा परीक्षण द्वारा लेखा परीक्षा होनी चाहिए। इसके संदर्भ में इस मामले में विश्व में कुछ देशों में कुछ अच्छी प्रथाएं हैं, जैसे नॉर्वे में नॉर्वे में पॉलिटिकल पार्टी एंड कमेटी की एक स्वतंत्र निकाय है और यह चुनावी अभियानों के लिए राजनीतिक दलों को प्राप्त फंडिंग की निगरानी करती है। साथ ही यह समिति अपनी पहल पर या जनता की शिकायतों के आधार पर कार्य करती है। फ्रांस में व्यावसायिक घरानों, निगमों और अन्य कानूनी संस्थाओं को राजनीतिक दलों को चंदा देने के लिए प्रतिबंधित किया गया है। अब आता है चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के संबंध में एक समिति का गठन किए कर समिति का गठन का करना सुर्खियों में रहा है। हाल ही में अनूप बर्नवाल बनाम भारत संघ 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि जब तक कोई कानून नहीं बनाया जाता तब तक मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति एक समिति की सलाह पर ही करेगा। इससे संबंधित तथ्य में आता है कि एक अस्थायी व्यवस्था या समिति की राष्ट्रपति को नियुक्ति तब तक सलाह देती रहेगी जब तक कि संसद चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति प्रक्रिया के संबंध में कोई कानून पारित नहीं कर देती। निर्वाचन आयोग की स्वतंत्रता के संदर्भ में इसका उद्देश्य होता है कि यह मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति कार्यपालिका के हस्तक्षेप से बचाना होता है। स्थायी सचिवालय के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट में संसद और केंद्र सरकार के भारतीय निर्वाचन आयोग के लिए एक स्थायी सचिवालय स्थापित करने के लिए कहा गया है। अब आता है पैनल की संरचना के संदर्भ में। पैनल की संरचना के में कौन कौन आता है? इसमें प्रधानमंत्री आते हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीश आते हैं और लोकसभा के विपक्ष के नेता इसके अंतर्गत आते हैं। अब आता है अन्य संस्थाओं के प्रमुख सदस्यों और चयन इस प्रक्रिया में शामिल पैनल के बारे में। जैसे कौन कौन सा पैनल आता है? पहले नंबर पर आता है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों के बारे में देखते हैं कि इसमें प्रधानमंत्री होता है, लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं, राज्यसभा के उपसभापति और संसद के दोनों सदनों के विपक्ष का नेता और केंद्रीय गृह मंत्री होते हैं। अब आते हैं केंद्रीय सूचना आयुक्त के मुख्य सूचना आयुक्त भी होते हैं और अन्य सूचना आयुक्त भी होते हैं। इसमें प्रधानमंत्री होते हैं, लोकसभा के विपक्ष का नेता और प्रधानमंत्री द्वारा नामित एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री होते हैं। फिर आते हैं केंद्रीय सतर्कता आयुक्त और अन्य सतर्कता आयुक्त होते हैं, जैसे प्रधानमंत्री होते हैं इसके अंतर्गत लोकसभा में विपक्ष का नेता, प्रधानमंत्री द्वारा नामित एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री होते हैं। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो के अंतर्गत इसमें प्रधानमंत्री होते हैं, लोकसभा के विपक्ष का नेता और भारत के मुख्य न्यायाधीश आते हैं।
लोकपाल के संदर्भ में इसमें प्रधानमंत्री आते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं, लोकसभा विपक्ष के नेता, भारत के मुख्य न्यायाधीश और राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत एक प्रख्यात विधिवेत्ता इसके अंतर्गत आते हैं। अब आता है जीएसटी अपीली प्राधिकरण के बारे में। जीएसटी अपीली प्राधिकरण, यह प्राधिकरण वित्त वित्त विधेयक 2023 में वस्तु एवं सेवा कर अपीली प्राधिकरण की स्थापना की मंजूरी की गई है। इस संदर्भ में कुछ तथ्य दिए गए हैं कि जीएसटी परिषद की उनचासवीं बैठक में मंत्रियों के समूह की एक रिपोर्ट को स्वीकार किया गया है। जीएसटी अपीली प्राधिकरण की स्थापना इसके अंतर्गत की गई थी। वित्त वर्ष 2023 द्वारा वित्त विधेयक 2023 द्वारा केंद्रीय वस्तु एवं सेवा कर अधिनियम 2017 की धारा 109 में संशोधन किया गया और इस संशोधन को मुख्य उद्देश्य जीएसटी एटी और इसके खंडपीठों को मार्ग प्रशस्त किया गया और इसकी स्थापना संबंधी मुद्दा जो गठन संबंधी था वह 2017 से लंबित था। अब पढ़ते हैं सबसे पहले कि जीएसटी होता क्या है। जीएसटी क्या है? जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर होता है जो देश में लागू की गई अप्रत्यक्ष करों जैसे उत्पाद शुल्क, वैट, सेवा कर आदि पर जीएसटी में विलय कर लिया गया है। इसमें शराब, पेट्रोलियम, बिजली और मूल्य सीमा शामिल नहीं होती और इसमें 2017 के 101वें संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के माध्यम से देश में लागू किया गया है और इसके अलावा यह एक व्यापक बहुस्तरीय और गंतव्य आधारित कर है जो उस प्रत्येक स्तर पर होने वाले मूल्य वर्धन पर लगाया जाता है। इसमें भारत के लिए एक कर क्षेत्राधिकार में एक रूपता ला दी है जो एक देश एक कर प्रणाली पर लागू किया गया। अब आता है जीएसटी एटी की आवश्यकता क्यों पड़ी। जब ये जीएसटी का गठन हो गया तो उसके अंतर्गत इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, इसके बारे में पढ़ते हैं। न्यायपालिका पर बोझ को बोझ के संदर्भ में इसमें जीएसटी अपीली अधिकरण के ना होने से विवाद की स्थिति में करदाता हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के समक्ष रिट रिट याचिकाएं दायर कर दी गई कर रही हैं। ऐसे में जीएसटी एटी लंबित मुकदमों को निपटान में मदद करेगा और न्यायपालिका के पास ऐसे विशेषज्ञ सदस्यों का अभाव होगा जो जीएसटी के तकनीकी तकनीकी मुद्दों से निपट सकें। सी सी एस ए टी का विकल्प, इसे जीएसटी के लागू होने से पहले कर व्यवस्था में मुकदमे को दूर करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जीएसटी प्रावधानी की बाध्यता के संदर्भ में कि इसमें जीएसटी में शामिल कुछ संक्रमणकालीन प्रावधानों की संवैधानिकता के जुड़े मुद्दों का सामना करना आवश्यक होता है। कार्यों में कुशलता लाना, जैसे कई मामलों में अपीली प्राधिकरण में निर्यात रिफंड के दावों को खारिज कर दिया है तथा जीएसटी एटी की अनुपस्थिति में करदाता ऐसे अनुकूल आदेशों के खिलाफ कोई अपील नहीं कर पा रहे हैं, इससे उन्हें वर्किंग कैपिटल का एक हिस्सा ब्लॉक हो जाता है। आर्थिक हानि को कम करने के संदर्भ में कि मामले का निपटान में देरी से अंततः करदाताओं को 18% की भारी ब्याज देनदारियों को वहन करना पड़ता है और मौजूदा बैंक ऋण से बहुत अधिक होती है। अब आता है वस्तु एवं सेवा कर परिषद के बारे में, जी goods and service tax council के बारे में। इसका सचिवालय जो होता है वह नई दिल्ली में। इसकी उत्पत्ति सबसे पहले अनुच्छेद दो सौ उनतालीस उन्यासी ए के तहत की गई, जो संविधान के एक सौ एक संविधान संशोधन 2016 के तहत की गई।
जीएसटी परिषद के बारे में है, केंद्र और राज्यों के बीच एक संयुक्त मंत्र मंच है जो जीएसटी के कार्यान्वयन में मदद करता है। इसके कार्य के बारे में जीएसटी से संबंधित महत्वपूर्ण मुद्दों और केंद्र या राज्यों की सिफारिशें करती हूँ। उदाहरण के लिए उन वस्तुएं या सेवाओं के बारे में सिफारिशें करना जिन्हें जीएसटी के अधीन रखना होता है, जिनके लिए छूट दी जा सकती है। मॉडल जीएसटी कानून आपूर्ति के स्थान और ऊपरी सीमा आदि के नियंत्रित करने वाले सिद्धांतों की सिफारिश करना होता है। इनकी सदस्यता में अध्यक्ष के, हो केंद्रीय मंत्री होते हैं, सदस्य केंद्रीय वित्त मंत्री, राज्यों के वित्त मंत्री या कराधान या प्रभारी मंत्री या राज्य सरकार द्वारा नामित कोई मंत्री अन्य मंत्री होते हैं। अपीली तंत्र के अंतर्गत यह केंद्रीय वस्तु एवं सेवा प्राधिकरण अधिनियम 2017 के तहत चार चरण प्रदान करता है। जीएसटी अपीली प्राधिकरण के समक्ष अपील, जीएसटी एटीएफ के समक्ष अपील और हाई कोर्ट में अपील और सुप्रीम कोर्ट में अपील। इसके अंतर्गत कुछ अपीली प्राधिकरण इसके अंतर्गत बनाए गए हैं। जीएसटी एटी के बारे में यह एक जीएसटी के तहत द्वितीय अपील फोरम है जो अपीली प्राधिकरण या पुनरीक्षण प्राधिकरण द्वारा पारित आदेशों के खिलाफ अपीलों की सुनवाई करता है। जीएसटी एटी का कर्तव्य होता है कि वह जीएसटी के तहत उत्पन्न होने वाले विवादों के समाधान में एकरूपता सुनिश्चित करे। इसके अंतर्गत कुछ पीठें होती हैं, कुछ मुख्य पीठें होती हैं, कुछ राज्य की स्थित में स्थित पीठें होती हैं। मुख्य पीठों के अंतर्गत चार सदस्य होते हैं, जिसमें एक अध्यक्ष, एक न्यायिक सदस्य, एक तकनीकी सदस्य, एक अन्य तकनीकी सदस्य होता है। राज्य में गठित या स्थित खंडपीठ के अंतर्गत इसमें दो न्यायिक सदस्य शामिल होते हैं, एक तकनीकी सदस्य और एक अन्य तकनीकी सदस्य शामिल होता है। और राज्य सरकारों के अनुरोधों और जीएसटी की सिफारिशों पर इन्हें गठित किया गया है। मुख्य पीठों में जो न्यायिक सदस्य होते हैं और यह नई दिल्ली में इनका स्थान होगा तथा यह आपूर्ति के स्थान पर मुड़ी जुद्दों जुड़े मुद्दों में मामलों में सुनवाई में केवल मुख्य पीठ करेंगे। मुख्य पीठ तथा न्यायाधीश राज्य खंडपीठ दोनों के अंतर्गत न्यायाधीशों के अधिकार क्षेत्र के बारे में एकल सदस्य और एक न्यायिक और एक तकनीकी सदस्य के रूप में। एकल सदस्य में एक सदस्यीय पीठ पचास लाख रुपए का कम बकाया और शुल्कों वाले विवादों की सुनवाई करती है। इसमें कर, इनपुट टैक्स क्रेडिट, जुर्माना, शुल्क या दंड से संबंधित विवाद होते हैं और इस तरह के विवाद की सुनवाई कानूनी पहलुओं तथा कानूनों के प्रश्नों को शामिल नहीं किया जाएगा। एक न्यायिक और तकनीकी सदस्य के मामले के रूप में यह इनको दोनों की एक साथ मिलाती है तथा यह पचास लाख से अधिक बकायों और शुल्कों के विवादों की सुनवाई करेगी। यह कर, इनपुट टैक्स क्रेडिट, जुर्माना, शुल्क या दंड से संबंधित विवाद इसमें शामिल होते हैं और यहाँ विवादों की सुनवाई में कानूनी पहलुओं तथा कानून के प्रश्न पर हल किया जाना शामिल होता है तथा आपूर्ति के स्थान पर मुद्दे से जुड़े मामलों की सुनवाई केवल मुख्य खंडपीठ के द्वारा की जाती है। न्यायाधीशों के बीच मतभेद जैसे राज्य खंडपीठ में और मुख्य खंडपीठ में किस तरीके से होते हैं। राज्य खंडपीठ में अध्यक्ष मामलों की सुनवाई के लिए उसी राज्य खंडपीठ के लिए किसी अन्य सदस्य के पास यदि कोई ऐसा कोई सदस्य उपस्थित नहीं है तो किसी अन्य राज्य की खंडपीठ के पास भेजेगा। अपने मुख्य खंडपीठ के अंतर्गत यह अध्यक्ष मामले को सुनवाई करने के लिए मुख्य पीठ के किसी अन्य सदस्य के पास यदि कोई ऐसा सदस्य उपस्थित नहीं है तो किसी भी राज्य खंडपीठ के सदस्य के पास भेजेगा। फिर आता है सदस्यों की योग्यता के संदर्भ में, जैसे अध्यक्ष के संदर्भ में कि सुप्रीम कोर्ट न्यायाधीशों या हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होते हैं। न्यायिक सदस्य के रूप में यह दस वर्ष की संयुक्त अवधि के लिए जिला न्यायाधीश या अतिरिक्त जिला न्यायाधीश पर रहा व्यक्ति होता है। तकनीकी सदस्य के रूप में भारतीय राजस्व सेवा ग्रुप ए कानून प्रशासन के मामले में तीन साल का अनुभव वाला अखिल भारतीय सेवा और कोई सदस्य जिसने सेवा में पच्चीस साल पूरे कर लिए हो। तकनीकी सदस्य के रूप में ऐसा व्यक्ति जो राज्य सरकारों का कोई अधिकारी रहा हो या अखिल भारतीय सेवा का कोई अधिकारी रहा हो। खोज सह चयन समिति के संदर्भ में अलग अलग कुछ समितियां होती हैं, अध्यक्ष होते हैं, न्यायिक सदस्य होते हैं, तकनीकी सदस्य, तकनीकी सदस्य का चयन करेगी। इसके संदर्भ में कुछ समितियां बनाई जाती हैं। जीएसटीएटी की कुछ सीमाएं दी गई हैं, जैसे शक्ति के केंद्रीकरण के संदर्भ में। शक्ति के केंद्रीकरण के संदर्भ में आपूर्ति के स्थानों पर मुद्दे से संबंधित मामलों की सुनवाई के लिए शक्ति केवल मुख्य पीठ को ही दी गई है। आपूर्ति का स्थान वस्तु के स्थान पर संदर्भित होता है जहां वस्तु की आवाजाही प्राप्तकर्ता द्वारा वस्तु को प्राप्त करने के साथ साथ समाप्त होती है। अध्यक्ष की शक्ति के संदर्भ में अध्यक्ष को बिना पूर्वापायों के मामले में स्थानांतरित करने की शक्ति होती है। और न्यायिक सदस्य के रूप में राज्य खंडपीठों में दो न्यायिक सदस्य होते हैं, जिसमें विशेषज्ञों का मानना होता है कि तकनीकी सदस्यों को प्राथमिकता दी जानी चाहिए। आगे की राय में देखते हैं कि जीएसटीएटी का गठन किया जाना चाहिए कि इसके तहत जी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इसके प्रभाव, व्यापक प्रभाव को देखते हुए सरकार की पहली प्राथमिकता होनी चाहिए। फिर राज्य सरकारों को सशक्त बनाना कि राज्य खंडपीठों के गठन की शक्ति सौंपी जानी चाहिए ताकि केंद्र पर उनकी निर्भरता कम हो सके। प्रथम अपीली प्राधिकरण में दक्षता होनी चाहिए, इससे जीएसटीएटी में बोझ कम होगा। इसके संदर्भ में कुछ आगे के लिए राय हो सकती है कि इस तरीके के प्रावधान किए जाने चाहिए। लोकपाल के पद के संदर्भ में लोकपाल का पद हाल ही में सुर्खियों कार्मिक और लोक शिकायत कानून और व्याप न्याय के गठित समिति में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की है का उल्लेख किया। लोकपाल ने आज तक ऐसी एक भी व्यक्ति पर भ्रष्टाचार का मुकदमा नहीं चलाया है। भ्रष्टाचार के विरुद्ध संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन के बारे में सबसे पहले इसकी उत्पत्ति 2003 में हुई। यह महासंयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अंगीकृत किया गया और इसे 2005 में लागू किया गया था, जिसका उद्देश्य अधिक कुशलतापूर्वक प्रभावी ढंग से भ्रष्टाचार की रोकथाम रोकथाम करना है। साथ ही यह भ्रष्टाचार से निपटने वाले उपायों को बढ़ावा देना तथा उन्हें मजबूत करना भी इसका उद्देश्य होता है। इसमें टोटल 140 देश हैं, जिसमें पक्षकार एक सौ नवासी हैं, जिसमें पक्षकार देश में भारत भी शामिल है। इसकी प्रमुख विशेषताओं में आता है कि यह कन्वेंशन एकमात्र कानूनी रूप से बाध्यकारी सार्वभौमिक भ्रष्टाचार रोधी कानून होता है या साधन होता है, जिसमें पांच मुख्य क्षेत्र होते हैं, जिसमें निवारक उपाय, अपराधीकरण, कानून प्रवर्तन, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, संपत्ति की वसूली, तकनीकी सहायता और सूचना का आदान प्रदान इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है। अब पढ़ते हैं लोकपाल के बारे में। लोकपाल का गठन लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम 2013 के अंतर्गत एक वैधानिक निकाय के रूप में किया गया था। यह अधिनियम संघ के लिए लोकपाल तथा राज्यों के लिए लोकायुक्त के पद का सृजन करता है। लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम 2013 का उद्देश्य लोक पदाधिकारियों के विरुद्ध भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच करना है और साथ ही भ्रष्टाचार के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र अभिसमय में उल्लेखित दायित्वों के बेहतर कार्यान्वयन मदद करने के लिए वर्तमान कानूनी और संस्थागत ढांचे को मजबूत करना भी इसका उद्देश्य रहा है। लोकपाल के अधिकार क्षेत्र अर्थात लोकपाल के दायरे में कौन कौन शामिल है? इसमें प्रधानमंत्री, मंत्री, संसद सदस्य, group A B C D के अधिकारी और केंद्र सरकार के अधिकारी इसके अंतर्गत शामिल होते हैं।
संसद के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ या राज्य सरकार द्वारा पूर्ण या आंशिक रूप से वित्त पोषित किसी भी बोर्ड या निगम या सोसाइटी, न्यास या स्वायत्त निकाय के अध्यक्ष, सदस्य, अधिकारी इसके निर्देशक होते हुए इसमें कोई भी सोसाइटी या न्यास निकाय जो दस लाख रुपए से अधिक विदेशी अनुदान प्राप्त करता हो, इसके संदर्भ में होता है। लोकपाल की संरचना के बारे में, लोकपाल में एक अध्यक्ष और अधिकतम आठ सदस्य होते हैं, जिसमें आधे से सदस्य न्यायिक सदस्य होते हैं। लोकपाल में आधे से सदस्य जो होते हैं वह अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्गों तथा अल्पसंख्यक वर्गों तथा महिलाओं से संबंधित होते हैं। लोकपाल के सदस्यों की नियुक्ति के संदर्भ में इसमें अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक चयन समिति के आधार पर की जाती है। चयन समिति लोकपाल की कार्यावधि तथा पदावधि के बारे में इसमें अध्यक्ष और इसके सदस्य पाँच वर्ष की अवधि में सात वर्ष की आयु प्राप्त कर चुके हों और जो भी पहले हो इसमें पद धारण करते हैं। वेतन और भत्ते के संदर्भ में कि अध्यक्ष को भारत के न्यायाधीश को मिलने वाले वेतन भत्तों को समान भत्ते और वेतन प्राप्त होंगे और अन्य सदस्यों को सुप्रीम कोर्ट के अन्य न्यायाधीशों में मिलने वाले वेतन तथा भत्ते इसके अंतर्गत प्राप्त होंगे। लोकपाल को पद से हटाने के संदर्भ में कि लोकपाल के अध्यक्ष एवं सदस्यों को कदाचार के आधार पर ही पद से हटाया जाता है। यदि संसद के कम से कम सौ सदस्य सौ सदस्य हस्ताक्षर कर अध्यक्ष या किसी सदस्य को हटाने के लिए राष्ट्रपति पर गुहार लगाते हैं तो राष्ट्रपति उस याचिका को आगे जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास भेज सकता है और यदि सुप्रीम कोर्ट की जांच के बाद आरोपों को सही पाया जाता है तो आरोपित अध्यक्ष सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा पद से हटाया जा सकता है और इसके अलावा राष्ट्रपति निम्नलिखित मामलों में स्वयं को अध्यक्ष पद से हटा सकता है। कौन कौन से प्रावधान है किसके अंतर्गत वह हटा सकता है? पहला आता है दिवालिया घोषित होने पर, दूसरा आता है अपनी पदावधि के दौरान अपने पद के कर्तव्यों से परे किसी वैतनिक कार्य में संलग्न रहने पर और राष्ट्रपति की राय में मानसिक और शारीरिक दुर्बलता के आधार पर उसे अयोग्य होने पर पद से हटा सकता है। अब आता है लोकपाल की पुनर्नियुक्ति के संदर्भ में, जैसे पद त्यागने के उपरांत अध्यक्ष या प्रत्येक सदस्य के लोकपाल के अध्यक्ष अथवा सदस्य के रूप में पुनर्नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होते हैं। यदि किसी सदस्य का कार्यकाल बाकी है तो वह लोकपाल के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त होने का पात्र होगा और इसके अतिरिक्त वे निम्नलिखित के लिए अपात्र होंगे, जैसे किसी राजनयिक कर्तव्य के लिए, किसी केंद्र शासित प्रदेश में प्रशासक के रूप में नियुक्ति के लिए और ऐसे अन्य कर्तव्यभार हेतु जिसे राष्ट्रपति निर्देशित करे। दूसरा आता है भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन लाभ के किसी अन्य पद की नियुक्ति के लिए पद त्याग करने की तारीख और पाँच वर्ष की अवधि के भीतर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या संसद के किसी सदन के सदस्य या राज्य विधानमंडल के किसी सदन या न्याय कार्यपालिका या पंचायतों के सदस्य की कोई चुनाव लड़ने के लिए जो अपात्र होंगे इसके अंतर्गत होंगे। शिकायत का प्रारूप क्या रहेगा? इसके अंतर्गत किसी भी लोक सेवक के खिलाफ, कोई भी लोक सेवक के खिलाफ लोकपाल अधिनियम के तहत निर्धारित प्रारूप में होने चाहिए और उक्त समय भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अंतर्गत किसी अपराध से संबंधित होने चाहिए और इसमें शिकायत कौन कर सकता है इसके लिए कोई प्रतिबंध नहीं लगाया गया। लोकपाल की शाखाओं के संदर्भ में इसके अंतर्गत दो शाखाएं होती हैं, एक जांच शाखा, एक अभियोजन शाखा होती है। जब लोकपाल को कोई शिकायत प्राप्त होती है तो वह अपनी जांच शाखा या किसी अन्य एजेंसी को प्रा, को प्रारंभिक जांच का आदेश दे सकता है।
और यदि कोई मामला प्रथम दृष्टया भ्रष्टाचार से जुड़ा होता है तो इसे लोकपाल इसे सीबीआई सहित किसी भी एजेंसी के पास जांच के लिए भेज सकता है। लोकपाल केंद्र सरकार के कर्मचारियों से संबंधित शिकायतें केंद्रीय सतर्कता आयोग को भेजेगा और प्रारंभिक जांच शिकायतों में प्राप्त होने वाले तीस दिनों के भीतर पूरी जाएगी, पूरी की जाएगी। यदि जांच से निष्कर्ष निकलता है कि कोई अपराध किया गया है तो लोकपाल अनुशासनात्मक कार्रवाई की सिफारिश कर सकता है और ऐसी विशेष अदालत के मामले में भी दायर कर सकता है। फिर लोकपाल, भारत में लोकपाल से संबंधित मुद्दे के बारे में पहला आता है नियुक्तियों में देरी के संदर्भ में। लोकपाल कानून 2013 पारित हो गया था, फिर भी कई सालों तक लोकपाल का पद खाली पड़ा था और मार्च 2019 में पहले लोकपाल जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष की नियुक्ति हुई थी। इसके अलावा मई 2022 में अध्यक्ष का पद रिक्त था तथा इसे रिक्त है तथा जो लोकपाल अधिनियम 2013 के मूल के तेरह के मूल भावना के खिलाफ है और वर्तमान में न्यायमूर्ति प्रदीप कुमार मोहंती लोकपाल के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में कार्यरत हैं। दो न्यायिक सदस्यों की पीड़ित रिक्तों के में, रिक्तों में को भी 2020 में नहीं भरा गया। रिक्ति के संदर्भ में लोकपाल में कुल स्वीकृत पदों की संख्या बयासी है और इसमें केवल बत्तीस पदों की ही नियुक्ति की गई है। लोकपाल की जांच और अभियोजन शाखा का गठन किया जाना भी अभी शेष है और लोकपाल में अभी जांच और अभियोजन निर्देशक की नियुक्ति भी नहीं की गई है। निम्न स्तरीय प्रदर्शन का होना कि अब तक केवल तीन शिकायतों की ही जांच पूरी की गई है। इसमें भ्रष्टाचार के आरोपों को एक भी व्यक्ति पर मुकदमा नहीं चलाया गया है और इसमें लोक सेवकों के खिलाफ भ्रष्टाचार की अड़सठ प्रतिशत शिकायतों के बिना किसी कार्यवाही का निपटान किया गया है। राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी के संदर्भ में इसमें 2013 में कई राज्यों में लोकायुक्त की नियुक्ति में देरी है की है। लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम 2013 की धारा तिरसठ के अनुसार प्रत्येक राज्य इस अधिनियम के प्रारंभ होने की तिथि से एक वर्ष की अवधि के भीतर लोकायुक्त निकाय की स्थापना करेगा तथा विश्वास की कमी के संदर्भ में की शिकायतों की घटती संख्या इस बात की ओर संकेत देती है कि लोक प्रहरी या लोकपाल पर ही लोगों का विश्वास कम हो गया तथा शिकायत निवारण के संदर्भ में इसमें अपील के लिए प्रावधान नहीं किए गए। इसमें आगे की राय देखते हैं कि एक लोकपाल को संवैधानिक दर्जा दिया जाना चाहिए। नियुक्तियों में देरी को कम करने के लिए काम जल्द से जल्द किया जाना चाहिए। चयन समिति में संशोधन किया जाना चाहिए तथा जवाबदेही को बढ़ाना चाहिए, जो कार्यों और उनकी प्रभावशीलता को जवाबदेही ठहराया जाए और जन जागरूकता को बढ़ाना कि लोकपाल के कानूनों और उनके कार्यों के बारे में जन जागरूकता बढ़ाने के लिए अभियान शुरू करना चाहिए। इसके संदर्भ में कुछ प्रावधान भविष्य के लिए मददगार हो सकते हैं। अब आता है फेक न्यूज़ के विनिमय के बारे में। हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा ने सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने मध्यवर्ती दिशा निर्देश और डिजिटल मीडिया आचार संहिता संशोधन नियम 2023 को अधिसूचित किया। अब आदि आईटी नियम 2021 के बारे में जो इसमें आईटी नियम का यूज किया गया है, इसमें क्या संशोधन हुए हैं। इसमें डिजिटल मीडिया का तथा समाचार और समसामयिक कंटेंट जैसी पदावली को पदावधि को पदावली को परिभाषित किया गया है। नियमों में के उपयोग के लिए उपयोगकर्ताओं को सूचित किया गया है और दूरसंचार सेवा प्रदाताओं के लिए नए नियमों के बारे में उपयोगकर्ता को सूचित करना होगा।
नोडल संपर्क व्यक्ति से रखना होगा। सोशल मीडिया मध्यवर्ती में दो श्रेणियां हैं, जिसमें मध्यवर्ती और महत्वपूर्ण सोशल मीडिया मध्यवर्ती। पद सूचना कार्यालय में तथ्य जांच इकाई का करना कि फैक्ट चेकिंग यूनिट द्वारा फर्जी खबर के रूप में पहचाने गए किसी समाचार के किसी भी हिस्से को मध्यवर्तियों द्वारा प्रकाशन की अनुमति नहीं दी जाएगी। शिकायत अधिकारी का होना तथा शिकायत अपीली समिति के द्वारा इसका एक गठन केंद्र सरकार के द्वारा किया जाएगा। अब आता है ऑनलाइन गेमिंग से संबंधित मुद्दे जो हाल ही में चर्चित रहे हैं, जैसे संशोधन के द्वारा ऑनलाइन गेमिंग, मध्यवर्ती ऑनलाइन गेमिंग, स्व विनियामक निकाय आदि परिभाषाओं को शामिल किया गया है। इसके अंतर्गत मध्यवर्तियों के दायित्व में वे, वे किसी भी ऑनलाइन गेम को होस्ट, प्रकाशित या साझा नहीं करेंगे जिससे उपयोगकर्ता को नुकसान पहुंचे और जिसे सत्यापित नहीं किया गया हो। इसके अतिरिक्त रियल मनी को शामिल करने वाले ऑनलाइन गेम के संदर्भ में अतिरिक्त दायित्व को निर्धारित किए गए हैं। स्व विनियामक निकाय यह जांचने तथा स्वयं को संतुष्ट करने के लिए है ऑनलाइन गेम में किसी भी मनोवैज्ञानिक नुकसान के सहित कोई नुकसान अन्य नुकसान नहीं पहुंचे तथा इसमें स्व विनियामक निकायों को सरकार द्वारा अधिसूचित किया जाएगा। अब आता है ऑनलाइन कंटेंट के कारण उत्पन्न होने वाली समस्याओं के बारे में। पहली आती है फेक न्यूज की संख्या में वृद्धि के संदर्भ में। इसे राष्ट्रीय रिकॉर्ड ब्यूरो की एक रिपोर्ट के अनुसार 2020 में फेक न्यूज में कुल 1527 मामले दर्ज किए गए और 2019 में ऐसे मामलों को चार सौ छियासी थे। सामाजिक ताने बाने को नुकसान के संदर्भ में कि इसमें सोशल मीडिया पर फेक न्यूज तथा वीडियो, फेक वीडियो शेयर करने की सांप्रदायिक हिंसा में दर में बढ़ोतरी होती है। जैसे उदाहरण के लिए 2017 में पश्चिम बंगाल के नॉर्थ 24 परगना जिले में एक फेक इमेज तथा वीडियो सोशल मीडिया पर प्रसारित किया गया था, जिसमें जिले में सांप्रदायिक दंगे फैल गए थे। उग्रवादियों और असामाजिक संगठनों द्वारा उपयोग के संदर्भ में इसे दुष्प्रचार, कट्टरता और षड्यंत्रकारी सिद्धांतों के प्रसार के हेतु फेक न्यूज का उपयोग किया जाता है ताकि समाज को अस्थिर किया जा सके। संस्थाओं की प्रतिष्ठा के बारे में या फेक न्यूज अभियानों के इस्तेमाल संगठित प्रतिष्ठा की खराब करने के साथ साथ शेयर बाजारों में हेरफेर करने के लिए भी किया गया है, जिसमें 2012 में सेल को लक्षित करने वाली फर्जी आर्कटिक रेडी वेबसाइट तैयार की गई। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव को प्रभावित करना कि गुमराह करने वाले कंटेंट या फेक न्यूज़ धर्म, जाति, क्षेत्र आदि के आधार पर मतदाताओं के व्यवहार को प्रभावित करते हैं या राजनीतिक ध्रुवीकरण और पोस्ट ट्रूथ राजनीतिकरण का एक कारण बन जाते हैं। पोस्ट ट्रूथ क्या होता है? यह एक प्रकार का एक संबंध होता है जो एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें लोगों द्वारा तथ्यों पर आधारित तर्क के बजाय अपनी भावनाओं और धारणाओं पर आधारित दलील को स्वीकार करने और की अधिक संभावना होती है। फेक न्यूज़ से निपटने के लिए सरकार द्वारा क्या प्रयास किए गए? इसके अंतर्गत आईपीसी की धारा 505 में लोक हानि का कारण बनने कथनों, किंवदंतियों और सूचनाओं के संबंध में व्यापक प्रावधान किए गए हैं और यह धारा अफवाह फैलाने व झूठी खबरों के प्रसार के लिए दंड का भी प्रावधान करती है। इसमें सजा दी गई है कि तीन वर्षों में जेल या जुर्माना दोनों हो सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवादी रोधी समिति की दिल्ली घोषणा पत्र के बारे में वह भारत में सोशल मीडिया सहित साइबर स्पेस और अन्य सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के बढ़ते दुरुपयोग को चिंता प्रकट की है।
पीआईबी की फेस फैक्ट चेकिंग यूनिट के बारे में इसकी स्थापना दिसंबर 2019 में की गई, जिसमें मंत्रालयों, विभागों, योजनाओं के बारे में फैलने वाली झूठी खबरों का सत्यापन करने के लिए गठित किया गया था। इस संबंध में यह व्हाट्सएप या सोशल मीडिया पर मौजूद फेक या भ्रामक खबरों या सूचना कंटेंट का भी आकलन करती है। फेक न्यूज़ से निपटने वाली चुनौतियों के संदर्भ में जैसे बहुत ज़्यादा मात्रा में उपलब्ध सूचनाएं, सूचना प्रसार की तीव्र गति, मीडिया साक्षरता का अभाव और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के साथ संतुलन बनाए रखना इसके संदर्भ में। आगे की राय में देखते हैं कि यह अलग अलग हितधारकों के बीच समन्वय होना चाहिए, विशेष कानून का निर्माण किया जाना चाहिए, नागरिकों के व्यवहार में परिवर्तन करना कि नागरिकों के मध्य जो झूठी और फेक न्यूज़ है उसको पहचानने और स्रोतों की सूचनाओं को प्रामाणिकता के संबंध में डिजिटल या मीडिया साक्षरता बढ़ाने की ज़रूरत है। फेक के न्यूज़ अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को संतुलित करती है और उसे एक पारदर्शी मापदंड के रूप में तैयार करती है और ऐसे उपायों में को भी अपनाया जाना चाहिए। शत्रु संपत्ति के बारे में हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने शत्रु संपत्ति के लिए बेदखली और उन्हें बेचने की प्रक्रिया शुरू की है। इससे संबंधित तथ्य में आता है कि गृह मंत्रालय द्वारा जारी एक सूचना में शत्रु संपत्तियों के निपटान से जुड़े दिशा निर्देशों को बदलाव किया है, जिसमें नवीन बदलावों के अंतर्गत शत्रु संपत्तियों को बेचने से पहले संबंधित जिला मजिस्ट्रेट या उपायुक्त की मदद से शत्रु संपत्तियों के बीच बेदखली की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है, जैसे सब या शत्रु संपत्तियों को बेचने से पहले पूरी तरह से अवैध कब्जे से हटाया जाएगा। और देश में कुल प्रेजेंट में बारह हज़ार छः सौ ग्यारह शत्रु संपत्तियों की पहचान की गई है, जिसमें एक लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान है। शत्रु संपत्ति के बारे में, यह संपत्ति वह होती है जो शत्रु देश के किसी नागरिक या किस वहाँ की किसी कंपनी की ओर से धारित या प्रबंधित या परिसंपत्ति को शत्रु संपत्ति कहा जाता है। या दूसरी भाषा में समझते हैं कि जब दो देशों में जंग होती है तो सरकार दुश्मन देश के नागरिकों की संपत्ति को कब्जे में ले लेती है ताकि दुश्मन लड़ाई लड़ने के दौरान इसका फायदा ना उठा सके। जैसे पाकिस्तान और चीन की नागरिकता लेने वाले व्यक्तियों द्वारा भारत में छोड़ी गई संपत्ति अचल संपत्ति को भी शत्रु संपत्ति कहा जाएगा और इन संपत्तियों में शत्रु देश के नागरिकों की भूमि, भवन, कंपनियों में शेयर, आभूषण आदि शामिल होते हैं। केंद्र सरकार ने भारतीय रक्षा अधिनियम के तहत चीन और पाकिस्तान के नागरिकों की संपत्तियों को अपने कब्जे में लिया हुआ है, वह इसके अंतर्गत आएगा। और इन संपत्तियों के प्रशासन के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में शत्रु संपत्ति विधेयक या अधिनियम बनाया गया था तथा इसे शत्रु संपत्ति अधिनियम 2017 के तहत इसमें दो उन्नीस सौ अड़सठ के संशोधन, इसमें कुछ संशोधन किए गए और इसे 2000 किए गए और किए गए जिस शत्रु संपत्ति अधिनियम के बारे में S C E P I C E P I के आ, के पास भारत के शत्रु संपत्तियों का प्रबंधन और संरक्षण करने का अधिकार होता है। सी ए पी आई का यह गृह मंत्रालय के तत्वाधान में काम करता है, जो सौ करोड़ रुपए से कम और एक करोड़ रुपए से अधिक मूल्य की किसी भी संपत्ति का निपटान ई नीलामी या केंद्र सरकार के द्वारा परिभाषित किसी अन्य तरीके से करेगा। साथ ही किसी निपटान के लिए शत्रु संपत्ति निपटान समिति द्वारा निर्धारित मूल्य पर किया जाएगा, इसके संदर्भ में होगा।
संदर्भित सुर्खियों में आता है कि जैसे पहली आती है कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में। Bar council of India Bharat में विदेशी वकीलों और विदेशी लॉ फर्मों के पंजीकरण तथा विनिमय से नियम 2022 को अधिसूचित किया गया है। इसके अंतर्गत कुछ मुख्य विशेषताएं हैं। पहली की यह विदेशी वकीलों और कानूनों को निम्नलिखित अनुमति प्रदान की गई कि उन्हें भारत में प्रैक्टिस करने के लिए बीसीआई का पंजीकरण करना, उन्हें गैर मुकदमों से जुड़े मामलों में प्रैक्टिस की अनुमति होगी और ऐसे मामलों की विधि और न्याय मंत्रालय के परामर्श में बीसीआई निर्धारित करेगा। वे अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता सहित अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के मुद्दों को भारतीय पक्षकारों को सलाह देना तथा किसी भी अदालत, अधिकरण या किसी अन्य विनियामकी प्राधिकरण के सामने पेश होने की अनुमति नहीं दी जाएगी। और नई कदम इसके अंतर्गत क्या नए कदम उठाने का क्या इसका इम्पोर्टेंस रहा है। पहला आता है कि लॉ फर्म सर्वोत्तम वैश्विक प्रथाओं के संपर्क में आने से लाभान्वित होगी। इससे विदेशी फर्मों और निवेशकों को कुछ हद तक न्यायिक सहजता प्राप्त होगी और एफडीआई से आकर्षित करने और भारत में अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता को केंद्र सरकार द्वारा मदाने में मदद मिलेगी। अब पढ़ते हैं बार काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसकी उत्पत्ति बीसीआई की संसद ने बीसीआई की स्थापना अधिवक्ता अधिनियम 1961 के तहत की थी। इसे स्थापित करने का उद्देश्य भारतीय विधिक या इंडियन बार को विनियमित करना तथा उसका प्रतिनिधित्व करना था। इसके वैधानिक कार्य में देखते हैं कि अधिवक्ताओं के लिए पेशेवर आचरण और शिष्टाचार के मानकों को निर्धारित करता है, अधिवक्ताओं के अधिकारों, विशेष अधिकारों के हितों की रक्षा करता है तथा ऐसे विश्वविद्यालयों को मान्यता प्रदान करने और जिससे कानून विषय में प्राप्त डिग्री या वकील के रूप में नामांकित या पंजीकृत होने की मान्यता मानी जाएगी। इसके मुख्य सदस्य के रूप में इसे स्टेट बीसीआई के प्रत्येक स्टेट बार और काउंसिल का प्रतिनिधित्व करने वाले सदस्य शामिल होते हैं तथा इसके अलावा भारत में अटॉर्नी जनरल और भारत के सॉलिसिटर जनरल इसके पदेन सदस्य होते हैं। अब आता है आधार प्रमाणीकरण। आधार प्रमाणीकरण के बारे में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने आधार प्रमाणीकरण के लिए एक नया सुरक्षा तंत्र लॉन्च किया। स्पूफ स्पूफिंग के प्रयासों का तेजी से पता लगाने तथा यूआईडीएआई के दो स्तरीय प्रमाणीकरण का प्रमाणी प्रणाली लागू की गई है। इससे सुनिश्चित होता है कि फिंगरप्रिंट की मौलिकता को अधिक विश्वसनीय और सुगम तरीके से कैप्चर किया जा रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित तंत्र फिंगरप्रिंट इमेजिंग तथा फिंगर मिन्यूशिया दोनों कैप्चर करता है और फिंगर मिन्यूशिया एक फिंगरप्रिंट की इमेज को कुछ सूक्ष्म विशेषताएं उसके अंतर्गत उसमें कैप्चर की जाती हैं जो आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू थ्रू के आधार पर निर्धारित होती हैं। इसके अंतर्गत यह नई प्रणाली आधार के संभावित दुरुपयोग को रोकने के लेकर प्रकट की गई चिंताओं को देखती है, जिसके अंतर्गत कुछ चिंताएं हैं, जैसे कि पहले की वर्तमान आधार प्रणाली सभी दस उंगलियों के निशानों को एकल इकाई मानती है और ऐसे में एक या अधिक उंगली के फिंगरप्रिंट्स के बदलाव लाकर एक नया आधार कार्ड आधार बनवाया जा सकता है। यह प्रणाली वास्तविक फिंगरप्रिंट और सिलिकॉन इम्प्रिंट के बीच अंतर करने में असमर्थ है। यह आईडी बनाते समय फेशियल बायोमेट्रिक मिलान नहीं करती और इस प्रकार एक ही व्यक्ति उंगलियों के मिले जुले फिंगरप्रिंट का उपयोग करके अलग अलग आधार प्राप्त कर सकते हैं। और 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने आधार योजना को संवैधानिक रूप से वैध करार दिया था और इसे अलग अलग सेवाओं की प्राप्ति के लिए इनके उपयोग के संबंध में कुछ निर्देश दिए थे। इसके बारे में यह एक भारत के निवासियों तथा उनके बारह अंकों की विशिष्ट पहचान पत्र होती है जो निवासियों को बायोमेट्रिक या जनसांख्यिकी डेटा के आधार पर की जाती है।
जारीकर्ता के संदर्भ में इसे इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत एक वैधानिक प्राधिकरण है। आधार को अनिवार्य बनाने के या नहीं जा, जा सकता है कि यह बैंक खाता खुलवाने और मोबाइल कनेक्शन लेने के लिए स्कूल में दाखिले के लिए निजी कंपनियों की, की आधार की मांग नहीं कर सकती है। यह सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है 2018 में, जब इसको संवैधानिक करार दिया गया था। अब आता है उपभोक्ता विवाद के संदर्भ में। उपभोक्ता विवाद के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट ने उपभोक्ता न्यायालयों तथा अध्यक्षों या सदस्यों के चयन के लिए मानदंडों को आसान बनाया। सुप्रीम कोर्ट के उपभोक्ता न्यायालयों की अध्यक्षता हेतु युवा प्रतिभाओं को आकर्षित करने के लिए मानदंडों को सरल बनाया। इसमें संविधान के अनुच्छेद 142 के तहत शक्तियों का उपयोग करके निम्नलिखित मानदंड निर्धारित किए हैं, जिसके अंतर्गत पहला मानदंड आता है कि यह राज्य उपभोक्ता आयोग जिला फोरम के अध्यक्ष सदस्यों की नियुक्ति के लिए अनिवार्य व्यावसायिक अनुभव को घटाकर 10 वर्ष के लिए कर दिया गया और वर्तमान में अध्यक्ष के लिए बीस वर्षों और सदस्यों के लिए 15 वर्षों का अनुभव जरूरी है। उम्मीदवारों के प्रदर्शन की जांच के लिए लिखित परीक्षा और मौखिक परीक्षा की शुरुआत की गई है। इसके संदर्भ में सीपीए 2019 के उन्नीस की मुख्य विशेषताओं के बारे में जो यह विशेषताएं, पहले तो ये कि यह 2019 में पारित किया गया है विशेष रूप से डिजिटल युग में उपभोक्ताओं के हितों को बेहतर करने के उद्देश्य से, और यह है दो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की जगह लेगा। इस नई सीपीए 2019 के बारे में कुछ विशेषताएं हैं कि इसका एक त्रिस्तरीय अर्धन्यायिक तंत्र होता है। यह केंद्रीय उपभोक्ता प्राधिकरण के अंतर्गत इसकी स्थापना की गई है। भ्रामक विज्ञापन के लिए दंड के प्रावधान किए गए। इसकी संरचना में जैसे एक अध्यक्ष होते हैं जो जिला न्यायाधीश के पद पर हो या रह चुका हो या बनने की योग्यता हो, कम से कम इसमें दो सदस्य होने चाहिए और इसमें पाँच पाँच पचास लाख रुपए के मामले तक के मामले आते हैं। राज्य आयोग के अंतर्गत इसके अंतर्गत एक अध्यक्ष होता है जो हाईकोर्ट के न्यायाधीश रह चुका हो और इसमें कम से कम चार सदस्य होते हैं और पचास लाख रुपए से अधिक या दो करोड़ तक के इसके में मामले आते हैं। और राष्ट्रीय स्तर पर एक अध्यक्ष जो सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश रह चुका हो, कम से कम चार अन्य सदस्य इसमें शामिल होते हैं और इसमें दो करोड़ रुपए से अधिक के मामले आते हैं। तो इसकी संरचना में अलग-अलग प्रावधान दिए गए हैं कि किस जितने रुपए की या मौद्रिक क्षेत्राधिकार होगा उसके अंतर्गत यह मामला राज्य में, केंद्र में और जिले में दोनों में अलग-अलग तरीके से जाएगा। जिसमें राज्य में राष्ट्रीय स्तर पर इसमें जो इसका अध्यक्ष होता है वह सुप्रीम कोर्ट या न्याय का न्यायाधीश हो, हो या रह चुका हो, राज्य स्तर पर इसमें हाई कोर्ट का न्यायाधीश हो या रह चुका हो और जिला स्तर पर इसमें जिला न्यायाधीश हो या रह चुका हो। इसके संदर्भ में कुछ योग्यताएं हैं जिसमें पचास लाख, पचास लाख से दो करोड़, दो करोड़ से ऊपर तक की अलग-अलग सीमाएं निर्धारित की गई हैं। यहाँ पर यह टॉपिक फिनिश होता है। और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।